बिहार के सासाराम के शिवनगर थाना अंतर्गत कमहऊ गांव में एक महिला ने खुद को आग के हवाले कर दिया। मृतक महिला का नाम रूपम देवी है और साथ ही परिवार वालों ने गंभीर रूप से आग में झुलसी महिला का किसी तरह से बचा बचाया और साथ ही गंभीर हालत में सासाराम के सदर अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया। जानकारी के मुताबिक महिला ने अपने पति से परेशान होकर जान देने की कोशिश की और पीड़ित महिला का पति शराब पीकर हर दिन घर में गाली गलौज और मारपीट करता था। इससे परेशान होकर महिला ने अपनी जान देने की कोशिश की। आपको बता दें कि घटना के दिन ही दिन भी महिला का पति शराब पीकर घर आया हुआ था और पीड़िता को परेशान करने लगा था। इसके बाद महिला ने परेशान होकर घर के चूल्हे से ही खुद को आग लगा दी। आरोपी पति का नाम राजू शाह है और वहीं आपको बताएं कि पूरे मामले में राजू शाह का कहना है कि उसकी पत्नी ने खुद को आग नहीं लगाई है, बल्कि वो हादसे का शिकार होकर।